नेक्स्ट टॉपिक भाई हमारे पास आता है, वो आता है use of potassium. Use of sodium already हम डिस्कस कर चुके हैं, अब हम स्टार्ट कर रहे हैं यूज ऑफ पोटासियम। सबसे पहला आता है it is use as a fertiliser and agriculture, यानी कि भाई जो हमारे कुछ खेती के प्रोडक्ट्स होते हैं, ठीक है, फर्टिलाइजर एंड एग्रीकल्चर, कि एग्रीकल्चर के कुछ प्रोडक्ट्स होते हैं वहां पे हम क्या करते हैं, पोटासियम का यूज करते हैं। आपने देखा होगा कि जब आप गेहूं वगैरह की जब हम बुवाई स्टार्ट करते हैं, ठीक है, तो उसमें हम क्या करते हैं, जो अपने पास बीज होता है उसके साथ हम क्या डालते हैं, डीएपी। जो आप डीएपी डालते हो उसके अंदर क्या होता है, पोटासियम होता है, ठीक है। जो आप ब्लैक कलर का उसके अंदर जो खाद या उर्वरक जो आप यूज करते हो उसके अंदर पोटास होता है, पोटासियम होता है उसके अंदर, ठीक है। अच्छा, इस, इसलिए इसका सबसे ज़्यादा यूज हम वहाँ क्या करते हैं, खेती में, या खेती के बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं जो आप वेजिटेबल्स वगैरह होती हैं, सब्जियाँ वगैरह होती हैं, उनके अंदर जब हमें ग्रोथ देना होता है, वो ग्रोथ कम कर रहे होते हैं, या जैसे जो आपके फल्स वगैरह होते हैं तो वो डेफिशिएंसी शो करते हैं, ठीक है। उस डेफिशिएंसी को, उस ग्रोथ को प्रॉपरली उसके अंदर जो टेस्ट क्रिएट किया, टेस्ट क्रिएट किया जाता है, तो वो जैसे इस तरीके के जो सॉल्ट होते हैं, ठीक है, वो उस टेस्ट को मेंटेन रखने के काम आते हैं। जैसे पोटासियम होता है, जैसे आपका टमाटोज वगैरह होते हैं, तो उनके अंदर जो रेड कलर शो होता है, रेड कलर आता है, यानी कि जो कोई भी टमाटो हो ज़्यादा रेड डार्क कलर का होगा तो उसमें पोटासियम की प्रेजेंस होगी, वो कंप्लीट होगी, ठीक है। और कई आपने देखा होगा कि टॉप, टॉप लेवल से जो आपके टमाटोज वगैरह होते हैं वो हल्के हल्के येलो कलर के होते हैं, तो कहीं ना कहीं उनमें आयरन की या कहीं ना कहीं उनमें पोटासियम की क्या होती है, हमें डिफिशियंसी देखने को मिलती है। अ, जो कोई भी आपके पास फ्रूट्स हैं, कोई वेजिटेबल हैं, वो प्रॉपरली ग्रो अप नहीं कर पा रही, प्रॉपरली अपने यूनिक शेप में नहीं आ रही हैं, कहीं ना कहीं उनके अंदर आपको कोई ना कोई कमी नजर आ रही है, तो डेफिनेटली वो किसी न किसी सोल्ट इश्यू है वो। तो इसलिए सबसे ज़्यादा यूज हम कहाँ करते हैं, फर्टिलाइजर के लिए एंड the agriculture के अंदर हम इसका यूज करते हैं। Second, it is use for making soap, यानी कि साबुन बनाने के लिए भी इसका यूज किया जाता है। It is use, it is used for making soap, making soap. इसका यूज भाई साबुन बनाने के लिए भी किया जाता है। And it, it is use, यानी कि विटारोल जो आपके पास प्रोडक्ट्स होते हैं, it is it is जो बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स होते हैं उनके अंदर, बायोलॉजिकल जो प्रोडक्ट्स होते हैं उनके अंदर भी हम किसका यूज करते हैं, पोटासियम का यूज करते हैं। It is used, it is used in the biological system, biological, biological system के अंदर भी क्या किया जाता है, इसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट हमारे पास है कि potassium nitrate is use for in the colour TV tube. Potassium nitrate use for colour TV tubes के अंदर। देखो भाई, कलर टीवी यानी कि जो भी आपके पास कलर टीवीज वगैरह होते हैं, जो टीवी के अंदर आप कलरफुल मतलब हर कलर को आप आराम से इजी से देख पाते हो, तो उसका कहीं ना कहीं सबसे बड़ा रीजन क्या होता है कि उसके अंदर पोटासियम नाइट्रेट डल रहा होता है ट्यूब के अंदर। और कई जब हम डिस्कस करेंगे फिजिक्स के अंदर तो रिफ्लेक्शन वगैरह चीज़ें आप डिस्कस करेंगे, तो मैं उन लेवल पे जाकर डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो वहाँ पे आप वेवलेंथ बेस पे बता सकते हो कि इसके अंदर ये कलर्स आते हैं, और मैक्सिमम इसके अंदर थ्री सेकेंडरी कलर्स होते हैं जिनके बेस पे यानी कि जिनकी वेवलेंथ के बेस पे हमारे डिफरेंट डिफरेंट कलर हमें देखने को मिलता है। यानी कि आपके पास नेचर में आज बारह कलर, आप तेरह कलर्स यूज करते हो, या और भी हम कलर्स जो बनाते हैं कुछ अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज करना स्टार्ट कर देते हैं कलर्स को, बट हमारे पास जो मेजर जो या हमारे पास जो कलर्स निकल के आते हैं वो ऑलरेडी हमारे पास तीन ही कलर्स होंगे। तो उसके बेस यानी कि potassium nitrate use for in the colour tube, यानी कि जो आपके पास कलर जो टीवी होते हैं उनकी ट्यूब्स के अंदर भी इसका क्या किया जाता है, यूज किया जाता है, ठीक है। एंड प्रिपरेशन ऑफ किसके लिए, preparation for the potassium compound, इसका यूज कहाँ किया जाता है, it is use for, it is use for potassium, it is use for preparation लिखेंगे अभी पहले, Preparation for potassium compounds, potassium compounds. Potassium compound में जैसे पोटासियम नाइट्रेट फॉर एग्जांपल हम डिस्कस कर सकते हैं। For example potassium, potassium nitrate बनाने के लिए हम क्या करते हैं, यूज करते हैं। ठीक है, ध्यान से लिखेंगे, गलती नहीं करेंगे। और इससे अगला हमारे पास एलिमेंट आता है सीजियम। सीजियम, सीजियम का यूज हम क्या करते हैं, सबसे पहली बात तो ये हाईली इलेक्ट्रो पॉजिटिव एलिमेंट है, इसके बारे में ये अपने दिमाग में सेट कर लें भाई। पूरी पीरियोडिक टेबल में सबसे ज्यादा highly, highly electropositive element, element जिसका नाम है सीजियम। ठीक है, ये आप हमेशा याद रखेंगे। ठीक है, और caesium use for the device photo electrical cell. ठीक है, caesium is used in, caesium is used in photo electrical, photo electrical device. ठीक है, जो इसका हम यूज करते हैं वो फोटो इलेक्ट्रिकल डिवाइस में भी इसका यूज करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे जो यूजेस हैं वो कंप्लीट होते हैं। फिर भी किसी को डाउट है तो आप मुझसे डिस्कस कर सकते हैं, मैं एक बार रिवाइज करा देता हूँ। सबसे पहले ये मैंने फर्स्ट पॉइंट आपको बता दिया था कि use for the fertiliser and agriculture, agriculture में इसका हम सबसे ज़्यादा यूज करते हैं। सेकंड पॉइंट जो हमारे लिए था, it is use for making soap, साबुन बनाने के लिए इसका यूज किया जाता है। सोडियम्स का भी यूज हम साबुन बनाने के लिए करते हैं, उनसे यानी कि जो क्लोथ वॉश बनता है, ठीक है, कपड़े धोने का साबुन बनता है, उसमें सोडियम का यूज करते हैं। और जो हम, हम जो सॉफ्ट सॉफ्ट जो आप साबुन यूज करते हैं उसके अंदर पोटासियम का यूज किया जाता है। ठीक है, तो साबुन बनाने के लिए इसका यूज किया जाता है।
For it is use for biological, यानी कि जो सिस्टम कुछ ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जो बायोलॉजिकल सिस्टम में काम आते हैं, उनमें भी हम इंडस्ट्री फॉर्म में भी इसका हम यूज करते हैं। Next, potassium nitrate use for the colour TV tubes, यानी कि ट्यूब्स के अंदर भी इसका हम यूज करते हैं। फिर बोलते हैं कि it use, use for preparation for potassium compounds, यानी कि पोटासियम के और भी हमारे जो खेती के उपयोगी प्रोडक्ट्स हैं जिनके अंदर पोटासियम डाला जाता है, पोटास डाला जाता है, वो प्रोडक्ट्स बनाने के लिए भी, वो ऐसे कंपाउंड बनाने के लिए भी हम पोटासियम का यूज करते हैं, जिसमें फॉर एग्जांपल मैंने डिस्कस किया पोटासियम नाइट्रेट। ठीक है, अगला हमारे पास है, नेक्स्ट हमारे पास आता है सीजियम। यहाँ पे हमारे पोटासियम की यूजेज हैं वो कंप्लीट हो गए हैं। और कमर्शियल लेवल पे हम सीजियम का जो यूज़ करते हैं वो मोस्टली हमारे पास एक यूज़ रहता है कि caesium is use in the photo electrical device, यानी कि फोटो इलेक्ट्रिकल जो डिवाइसेस होती हैं उनके अंदर हम सीजियम का यूज़ करते हैं। और सीजियम के बारे में एक यूनिक प्रॉपर्टी मैंने आपको पहले भी डिस्कस की थी, अब मैं दोबारा आपसे डिस्कस कर रहा हूं। क्या कि हाईली इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट सीजियम अपने आप में पूरे पीरियोडिक टेबल में सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट है, ये भी आप बच्चे ध्यान रखेंगे इस बात के बारे में। ठीक है, और अब हम स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट टॉपिक, ये हमारे यहाँ पे कंप्लीट होता है, फटाफट नोट कीजिए।